शिवाय नमस्तुभ्यम। भादो महीने में मासिक शिवरात्रि का उपवास कब किया जाएगा, इसकी सर्वश्रेष्ठ तिथि जो कि पंचांग पर आधारित है, वीडियो में आपको जानने समझने को मिलेंगी। साथ ही यह भी जानेंगे कि इस दिन कौन से शुभ योग का निर्माण हो रहा है, उपाय, नियम, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में है। ध्यान से सुनिएगा और अंत तक बने रहिएगा। जैसे कि आप जानते होंगे, महादेव को समर्पित यह तिथि हर एक माह चतुर्दशी तिथि के दिन आती है और इस दिन जो भक्त उपवास इत्यादि करते हैं उनके भाग्य की रेखाएं अपने आप ही बदल जाती है। यह व्रत मानसिक, शारीरिक और आर्थिक परेशानियों को दूर करता है और इसका मैंने विस्तृत वीडियो पहले ही अपने चैनल पर प्रसारित किया है कि कैसे हमें मासिक शिवरात्रि का उपवास कब और कैसे धारण करना है। आप उसे पूछेंगे तो मैं उसे कमेंट्स में पिन कर दूंगी। अब आरंभ करते हैं कि इस उपवास को कब करना है। 2024 में 1 सितंबर के दिन सुबह के समय तीन बजकर चालीस मिनट से यह तिथि शुरू होगी। 2 सितंबर 2024 को सुबह पाँच बजकर इक्कीस मिनट पर यह तिथि समापन की ओर होगी। इस दिन शिवयोग हो रहा है और अपने आप में बहुत श्रेष्ठ दिन और समय के स्वरूप में ये हो रहे हैं। तो 1 सितंबर रविवार है, इस दिन आप उपवास करें और अपने भाग्य की रेखाओं को चमकाएं। इस दिन जो है आपको अपनी दिनचर्या और उपाय कैसे करना है ध्यान से सुनिए। जो उपाय है वह नौकरी, विवाह, संतान, रोग, कर्ज इत्यादि की जो परेशानी है उन सभी से निजात दिलाएगा। और किसी कारण से मंदिर में नहीं जा सकते हैं तो भी आप घर पर कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए कोई विशेष चीज़ों की आवश्यकता नहीं होती, बस ध्यान से सुनिएगा क्या क्या चीज़ें इस पे चाहिए। इस उपाय को करने के लिए गुरुजी ने कह रखा है कि त्रिपुरारी महादेव का आपको स्मरण करना है। किसका स्मरण करना है? त्रिपुरारी महादेव। तो कमेंट्स में लिख दीजिए त्रिपुरारी महादेव की जय। बहुत सरल कार्य है, इसे कार्य कह लीजिए, उपाय कह लीजिए, आपकी अपनी जो है इसमें शब्द चयन की भाषा है, क्योंकि देखिए यह चीज़ें महादेव द्वारा प्रदत्त है और उन्हें ही को यह चीज़ें समर्पित है। यह किसी को हानि नहीं पहुंचाती, बल्कि अद्भुत इसका लाभ मिलता है। ब्रह्म मुहूर्त में आप लाल रंग के कपड़े पहने, क्योंकि यह सूर्य ग्रह से संबंध रखने वाला दिन है और सूर्य देवता की धातु लाल रंग की होती है। सूर्य नारायण भगवान को जल चढ़ाएं, तत्पश्चात जल के लोटे में कोशिश करें रविवार के दिन लाल फूल डालें, थोड़ा सा गेहूं के दाने, गुड़ का टुकड़ा डालते हैं और जो भगवान जी को लाल चंदन समर्पित होता है वह अगर तांबे के लोटे में डालते हैं ना तो सूर्य ग्रह की स्थिति कुंडली में स्वतः ही मजबूत हो जाती है। शास्त्र प्रमाण कहता है जिसका अगर सूर्य ग्रह अच्छा मजबूत होता है तो उसमें बोलने की बहुत अच्छी कला होती है, लोगों से जो है कन्वर्जेशन करने की अच्छी कला होती है और वह रोग मुक्त व्यक्ति होता है। तो सूर्य ग्रह की स्थिति मजबूत करने के लिए हमेशा तांबे के लोटे से सूर्य नारायण भगवान को जल चढ़ाना चाहिए, व्यक्ति रोग मुक्त होता है। गुरु जी कहते हैं उसी तांबे के लोटे को धोना नहीं है और सोमवार के दिन उसी लोटे से शिवलिंग पर जल चढ़ाना है। इसके अद्भुत प्रभाव राशि और कुंडली में देखने को मिलते हैं।
अब इस दिन हमें क्या कार्य करने हैं, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले लाल रंग के आप, जैसा मैंने शुरू में बताया, महिला पुरुष को कपड़े धारण करना चाहिए और पूरे दिन भर में जब भी आपको समय मिले तभी यह कार्य कर लेना है। घर पर, मंदिर में, जहाँ भी समय हो तभी कर लीजिएगा, भले ही प्रदोष काल में करें या ब्रह्म मुहूर्त में, आपकी इच्छा है। वैसे भी जो यह मासिक शिवरात्रि की पूजा होती है यह चार पहर में करने का विधान है। संभव हो तो चार पहर की पूजा करें, नहीं तो सुबह और शाम प्रदोष काल की ही पर्याप्त है। ठीक है जी। अब यह त्रिपुरारी महादेव का कार्य आप परिवार का कोई एक सदस्य, सभी सदस्यों में से कोई एक सदस्य भी कर लेता है तो भी पर्याप्त है और सभी कार्य की सिद्धि के लिए सभी के लिए लागू होता है। ठीक है जी। इसमें आवश्यकता पड़ेगी एक चावल के दाने की। चावल का दाना अक्षत स्वरूप में माना जाता है, जो कि माँ लक्ष्मी का साक्षात स्वरूप है। तो आपको लेना है एक अक्षत और एक धतूरा। धतूरा जो कि महादेव को अत्यधिक प्रिय वस्तु है, वह आपको लेना है। एक धतूरा लेना है, एक चावल का दाना और एक सफ़ेद फूल और एक बेलपत्र। सफ़ेद रंग की जो चीज़ें होती हैं उनका संबंध चंद्रमा से भी होता है, आप जानते होंगे। एक धतूरा, एक चावल का दाना, एक सफ़ेद फूल और एक बेलपत्र। किसी कारण से बेलपत्र नहीं तोड़ पाए हैं तो शिवलिंग पर चढ़ा हुआ पुराना बेलपत्र भी जो साफ सुथरा हो, खंडित ना हो, वह ले सकते हैं। सभी चीज़ें आप सभी अपनी पूजा की थाली में रखें, गोलबत्ती का घी का दीपक रखें, शिवलिंग पर जल चढ़ाएं। तत्पश्चात आप सभी चारों चीज़ें अपने हाथ की हथेली में रखकर एक धतूरा, एक चावल का दाना, एक बेलपत्र और एक सफ़ेद फूल, त्रिपुरारी महादेव का नाम लेकर अपने मन की कामना कहते हुए जो भी शिवलिंग पर मासिक शिवरात्रि के दिन समर्पित कर देता है, मेरे गुरुजी कहते हैं उसकी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। उसकी नौकरी, विवाह, संतान और जीवन में जो रोग से वह प्रभावित हो रहा है उसका निदान स्वतः ही हो जाता है। हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, जीवन में कष्ट कर्ज से घिरे हुए हैं, तो त्रिपुरारी महादेव की जय कहते हुए आप सभी को यह सरल सा कार्य कर लेना चाहिए। इस तरह से यह कार्य आपको करना है, अद्भुत इसके परिणाम मिलते हैं। रविवार का दिन है और विशेष तौर पर भादो महीने की शिवरात्रि की तिथि है, तो इस दिन का खूब लाभ उठाएं। इस दिन किया गया कोई भी काम कभी व्यर्थ नहीं जाता। इस दिन आप सभी कोशिश करें, मासिक शिवरात्रि का दिन है, भादो महीने की है, तो आप मिट्टी के पार्थिव शिवलिंग, मिट्टी के पार्थिव शिवलिंग मेरे श्री रामचंद्र जी ने बनाए थे, माता गौरी ने बनाए थे और साथ के साथ जो है सभी देवी देवताओं ने पार्थिव स्वरूप में मेरे महादेव का पूजन किया है। तो आप सभी कहीं नहीं जा सकते तो अपने घर पर ही पार्थिव शिवलिंग पूजन का विधान करें। घर के गमले में मिट्टी स्वरूप में बना सकते हैं या अपने घर पर मिट्टी के जैसे भी स्वरूप हों उनका निर्माण कर कर आप पार्थिव शिवलिंग पूजा करने का इस दिन प्रण लें, संकल्प लें। विधि विधान से पूजन कर कर दीप प्रज्वलित करें। दीपक जब ठंडा हो जाए उसे वहीं पर विसर्जित कर दीजिए। ऐसी मान्यता है जो भी शिवरात्रि के दिन पार्थिव अर्थात मिट्टी के शिवलिंग बनाकर मेरे महादेव का पूजन कर लेता है ना, वह जीवन में सब सुख प्राप्त कर लेता है। इस तरह से यह दो उपाय थे जो मैंने आपको बताया। बात कर लेते हैं तीसरे उपाय की। तीसरा जो है वह कार्य बहुत सरल है। गुरु जी कहते हैं 108 की संख्या में गेहूं के दाने। गेहूं का संबंध जैसा मैंने शुरू में आपको विदित कराया वह सूर्य ग्रह से है और रविवार की तिथि होने के कारण नौकरी विवाह की दिक्कत है, रोग कर्ज बढ़ रहे हैं, तो 108 गेहूं के दाने आप अच्छी अवस्था में, परिपूर्ण अवस्था में गेहूं के दाने लीजिए। और रोग है तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें और कार्य सिद्धि चाहिए, नौकरी विवाह के लिए चाहिए तो आप साधारण सरल तरीके से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मंत्र का जाप करें या हर हर महादेव या जो है नमः शिवाय ओम पंचाक्षर या षडाक्षर मंत्र कोई सा भी जाप करते हुए शिवलिंग पर आप गेहूं के 108 दाने चढ़ा दीजिए। फिर देखिए जीवन कैसे बदलता है। हर स्वरूप में जहाँ से भी आपको दुख मिल रहा है उनका निदान हो जाएगा। सावन की शिवरात्रि के बाद यह भादों की शिवरात्रि है जो कि अपने आप में अद्भुत है और विशेष इसका महत्व है। यह कार्य भी कर लेने के साथ साथ आप साथ के साथ विशेष तौर पर प्रभु के नाम मंत्र का स्मरण करते हुए पंचामृत अर्थात दूध, दही, घी, शक्कर, शहद शहद चढ़ाने से परिवार में एकजुटता आती है, जीवन जीवन में जो जिह्वा है उसमें मिठास आती है। दही शिवलिंग पर समर्पित करने से परिवार में एकजुटता के साथ साथ बुद्धि बहुत फलित होती है, अर्थात बुद्धि और वाणी जो है बहुत अच्छे प्रभाव देती है। और साथ ही रोग से भी जीवन मुक्त होता है। घी चढ़ाने से भी शिवलिंग पर रोग मुक्ति मिलती है, ऐसा शास्त्र प्रमाण कहता है। दूध चढ़ाने से संतान की समृद्धि होती है और संतान से जुड़ी हुई परेशानियों का निदान होता है। तो दूध, दही, घी, शक्कर, शहद का इतना सुंदर प्रमाण मिलता है। अगर जो भी व्यक्ति सावन शिवरात्रि या जो भादो शिवरात्रि होती है उस दिन पंचामृत से महादेव का अभिषेक कर देता है, सफ़ेद या लाल फूलों से सुंदर श्रृंगार कर देता है ना, उसके भाग्य की रेखाएं अपने आप ही चमक जाती हैं। हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, कष्ट कर्ज से घिरे हुए हैं, तो इस भादो शिवरात्रि का लाभ उठाएं और अपने भाग्य की रेखाओं को प्रबल करें।